Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग एडुटेरिया का जो नया बिहार स्पेशल का बुक आया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसका सेट नंबर टू डिस्कस करेंगे। देखिए सेट नंबर वन मैंने आपको कवर करा दिया था पूरी डिटेल में, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स एक सेट में पचास क्वेश्चन दिया गया है, तो हम लोग दूसरे सेट में भी पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। चलिए सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जब सेशन समाप्त होगा तो इसको शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग एडुटेरिया का जो नया बिहार स्पेशल का बुक आया हुआ है उसको कवर कर रहे हैं और आज हम लोग सेट नंबर टू को डिस्कस करेंगे। सेट नंबर वन हमने कवर करा दिया था पूरी डिटेल में और ध्यान दीजिए एक सेट में पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है, तो यानी कि सेट नंबर टू में भी हम लोग पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। देखिए यह सिक्सटी सेवेंथ BPSC और सिक्सटी एट्थ BPSC के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है एडुटेरिया का बिहार स्पेशल। ध्यान से इस सेट को लगाइए और वीडियो के लास्ट में आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है जिसका आंसर आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का पहला प्रश्न पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है कि बक्सर के युद्ध के पश्चात बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा के दीवानी अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी को किसने प्रदान किया था? अगर आपको आंसर पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में देकर के बताते चलिए और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर भी ज़रूर बताइएगा। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, अंग्रेजों के दबाव में आकर के 12 अगस्त 1765 को, ये डेट और सन याद रखना है, 12 अगस्त 1765 को, ठीक है। देखिए अंग्रेजों के दबाव में आकर के 12 अगस्त 1765 को मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी देनी पड़ी थी और कंपनी ने दो नायब नियुक्त किए थे। उसके बाद कंपनी ने दो नायब नियुक्त किए थे, ठीक है फ्रेंड्स। और ध्यान दीजिए बंगाल के लिए रजा खां को, बंगाल के लिए रजा खां को और बिहार के लिए सीताब राय को नियुक्त किया गया था। ये भी आप ध्यान रखिएगा। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? शाह आलम द्वितीय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। पूरी डिटेल में मैं आपको बताते चलूंगा। चलिए सेट नंबर वन देख लीजिएगा। दूसरा प्रश्न है कि दानापुर छावनी के भारतीय सैनिकों ने कब विद्रोह किया था? यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित प्रश्न है। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को दानापुर छावनी में विद्रोह करने के बाद विद्रोही आरा शहर में प्रवेश किए। राइट आंसर इसका 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के किस जेल के कैदियों ने विदेशी वस्त्रों के बहिष्कार के लिए नंगी हड़ताल किया था? तो देखिए नंगी हड़ताल किया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान छपरा जेल में जो है नग्न हड़ताल का आयोजन किया गया था। तो राइट आंसर इसका सारण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे अगला प्रश्न कि बिहार के पहले भारतीय प्रधानमंत्री प्रांतीय सरकार का प्रधान होता था, ये कौन थे? तो बिहार के पहले प्रधानमंत्री जो थे, ये प्रश्न अभी असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था, मोहम्मद यूनिस थे, ठीक है। उसके बाद देखिए 1934 में पटना में स्थापित बिहार सोशलिस्ट पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? 1934 में जो है बिहार सोशलिस्ट पार्टी की विधिवत स्थापना की गई थी और इसके अध्यक्ष जो थे ये आचार्य नरेंद्र देव थे और इसके सचिव जयप्रकाश नारायण थे, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, सचिव कौन थे? जयप्रकाश नारायण थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार का पहला हिंदी समाचार पत्र जो 1874 ईस्वी में पटना से प्रकाशित हुआ था उसका नाम क्या था? तो देखिए उसका नाम जो था यह आपसे पूछा गया, यह बिहार बंधु था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, बिहार बंधु। अच्छा यहाँ पर आप देख रहे हैं सर्वहितैषी, तो सर्वहितैषी जो था यह फ्रेंड्स पहला हिंदी दैनिक पत्र था, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। पहला हिंदी दैनिक पत्र कौन था? तो सर्वहितैषी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के समय पटना का कमिश्नर कौन था? तो देखिए पटना का कमिश्नर जो था यह कौन था? विलियम टेलर था। Option number A right answer हो जाएगा। देखिए पटना में 3 जुलाई, यहाँ मैं लिखता हूँ पटना में 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पीर अली खां के नेतृत्व में विद्रोह प्रारंभ हुआ, परंतु कमिश्नर टेलर ने इस विद्रोह को बलपूर्वक दमन कर दिया था। विलियम टेलर राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिहार के किस स्थान से गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह शुरू किया था? तो ये आपको भी पता है, चंपारण सत्याग्रह जो कि 1917 में हुआ था, ठीक है, और इनका भारत में पहला सत्याग्रह था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि 1912 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बांकीपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? अच्छा 1912 में बांकीपुर में हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन और इसकी अध्यक्षता किया था आर एन माधोलकर ने, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा। और यहाँ पर आप ध्यान देंगे, देखिए इस अधिवेशन के महासचिव कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा थे और मौलाना मजहरुल हक स्वागत समिति के अध्यक्ष थे। 1922 में गया अधिवेशन जो हुआ था बिहार में, इसके अध्यक्ष चित्तरंजन दास थे, ये भी आप ध्यान रखिएगा। बिहार प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन 1908 में कहाँ हुआ था? तो देखिए 1908 में जो हुआ था यह पटना में हुआ था और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष हसन इमाम थे। दूसरा जो अधिवेशन हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? तो दूसरा अधिवेशन भागलपुर में हुआ था 1909 में, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। पहला पूछा गया, पहला पटना में 1908 में, दूसरा 1909 में भागलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बख्तियार खिलजी का आक्रमण किस पाल वंशीय शासक के कार्यकाल में हुआ था? तो बख्तियार खिलजी ने बिहार और बंगाल पर जब आक्रमण किया था उस समय सेन वंश का शासन अगर पूछा जाए कि सेन वंश का शासक कौन था, तो सेन वंश का शासक जो था ये कौन थे? तो लक्ष्मण सेन थे, लक्ष्मण सेन थे। और यहाँ पर पाल वंश का शासक पूछा गया है तो राइट आंसर इंद्रद्युम्न पाल थे। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए।
उसके बाद देखिए इल्तुतमिश ने किससे पराजित कर बिहार पर अधिकार किया था, बताइए राइट आंसर। तो देखिए दिल्ली सल्तनत में सर्वप्रथम बिहार को शामिल करने वाला सुल्तान कौन था? इल्तुतमिश था, ध्यान रखेंगे। और इल्तुतमिश ने किससे पराजित करके बिहार पर अधिकार किया था, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका Husamuddin Ewaz, option number A right answer हो जाएगा। इसने जो है यह बिहार बंगाल का उपशासक था हुसामुद्दीन एवाज, और इसने बिना, बिना लड़े ही इल्तुतमिश की अधीनता स्वीकार कर लिया था। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद इजुल मुल्क, यहाँ मैं लिखता हूँ, इसके बाद इजुल मुल्क, इजुल मुल्क अलाउद्दीन जानी, ठीक है, अलाउद्दीन जानी, ये नाम याद रखेंगे। इसके बाद इजुल मुल्क अलाउद्दीन जानी को बिहार का सूबेदार बनाया गया था। ठीक है, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिहार का अंतिम अफगान सुल्तान कौन था? बिहार का अंतिम अफगान सुल्तान जो था ये दाऊद खां कर्रानी था। Option number C right answer इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आईने अकबरी के अनुसार बिहार कितने सूबा या सरकार में विभक्त था? तो देखिए आईने अकबरी के अनुसार बिहार का सूबा सात सरकारों में विभक्त था। ठीक है, बिहार, मुंगेर, रोहतास, तिरहुत, हाजीपुर, सारण और चंपारण में विभक्त था। क्लियर, याद रखेंगे, ठीक है ना। और प्रशासनिक सुविधा के लिए इसे एक सौ निन्यानवे परगनों में बांटा गया था, यह भी आप ध्यान रखिएगा। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ये हो जाएगा। बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन कब हुआ था? तो देखिए बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन जो है यह 6 फरवरी 1921 को महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था और रिसेंटली यह प्रश्न असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के पेपर में पूछा गया था। राइट आंसर इसका हो जाएगा 6 फरवरी 1921 को, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ठीक है, और देखिए इसके कुलपति मजहरुल हक को बनाया गया था और उपकुलपति ब्रज किशोर प्रसाद को बनाया गया था, यह भी आप ध्यान रखिएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि बिहार के विदेह राज्य में आर्यों के आगमन तथा निवास का साक्ष्य किस ग्रंथ में मिलता है, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो यजुर्वेद में सबसे पहले विदेह राज्य का उल्लेख मिलता है। किसमें? यजुर्वेद में। और यजुर्वेद का एक ब्राह्मण ग्रंथ है शतपथ ब्राह्मण, इसी में जो है इसका उल्लेख मिलता है। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में 16 महाजनपदों में से कितने महाजनपद वर्तमान में बिहार में स्थित हैं? तो ये तीन महाजनपद जो थे ये बिहार में स्थित थे। कौन-कौन से महाजनपद? तो मगध महाजनपद, वज्जी महाजनपद और अंग महाजनपद। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शासक के समय शुरू हुआ था? तो यह शासक जो था यह हर्यंक वंश का संस्थापक बिंबिसार था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य काल के समय मुद्रा को किस नाम से जाना जाता था? तो मौर्यकालीन मुद्रा को पण कहा जाता था, ठीक है, पण कहा जाता था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गार्गी संहिता में पाटलिपुत्र पर यवनों के आक्रमण का उल्लेख है, इस बात को तो ध्यान रखना आपको, ठीक है। सबसे पहले गार्गी संहिता में पाटलिपुत्र पर यवनों के आक्रमण का उल्लेख मिलता है और यह आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था, तब याद रखेंगे पुष्यमित्र शुंग के समय में, ठीक है। चलिए, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस पाल वंशीय राजा ने करवाई थी? तो आपको पता है धर्मपाल ने करवाया था, ठीक है। चलिए, बिहार को दिल्ली सल्तनत का अधीन किसने किया था? मैंने आपको बताया था कि सर्वप्रथम दिल्ली सल्तनत का अधीन किया था इल्तुतमिश ने। Option number A right answer हो जाएगा। बख्तियार खिलजी का आक्रमण बिहार में कब हुआ था? तो ये हुआ था ग्यारह सौ अंठानवे में, ठीक है। और इसने नालंदा विश्वविद्यालय, उदंतपुरी विश्वविद्यालय को ध्वस्त करवा दिया था। चलो उसके बाद देखिए, किसने बिहार की राजधानी को बिहार शरीफ से पटना स्थानांतरित किया था? बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, किसने स्थानांतरित किया था? बताइए फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो यह शेर शाह था, ठीक है, शेर शाह था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार छात्र परिषद का गठन किसके द्वारा किया गया था? बिहार छात्र परिषद का गठन 1906 में किया गया था राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए, निम्नलिखित में से कौन बिहार की मुख्य खाद्यान्न फसल है? तो बिहार की मुख्य खाद्यान्न फसल जो है यह कौन सी है, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपका चावल, गेहूं और मक्का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है हमारा कि घोघा झील बिहार के किस जिले में है? तो घोघा झील जो है ये कटिहार में है। कहाँ पर है? कटिहार में घोघा झील है। कांवर झील कहाँ पर है? तो बेगूसराय में है, ठीक है, ध्यान रखना, कांवर झील बेगूसराय में है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार किस नदी को अपवित्र या अशुभ माना जाता है? तो इसमें नाम से ही आप याद रख सकते हैं, कर्मनाशा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न कि बिहार का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो बिहार का क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। यह आपको जबान पर याद रखना होगा। देखिए बिहार के किस क्षेत्र में विंध्यन चट्टानें पाई जाती हैं? तो कल अगर आपने कल वाला वीडियो देखा है सेट नंबर वन को, तो उसमें मैंने बताया था विंध्यन क्रम की चट्टानें जो हैं यह बिहार के दक्षिण पश्चिम में पाई जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। और यह पाई जाती है कहाँ पर? तो फ्रेंड्स जो यह जो पाई जाती है यह याद रखना आपको कैमूर और रोहतास में पाई जाती है, ठीक है। दक्षिण पूर्व जो है इसमें विंध्यन क्रम की चट्टानें नहीं पाई जाती, यहाँ पर धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं, ध्यान रखना है। दक्षिण पूर्व में धारवाड़ क्रम की चट्टानें, धारवाड़ क्रम की चट्टानें और दक्षिण पश्चिम में विंध्यन क्रम की चट्टानें पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी में कॉप की बहुलता पाई जाती है? तो देखिए कॉप की बहुलता जो है यह पाई जाती है किसमें? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए। इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये आपका हो जाएगा पुरानी जलोढ़ मिट्टी, option number A correct answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में लौटता मानसून प्रारंभ होता है, तो लौटता मानसून जो है यह प्रारंभ होता है अक्टूबर के मध्य में। कब होता है? अक्टूबर के मध्य में होता है, यानी कि right answer option number A हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किस नदी को नारायणी तथा सदानीरा के नाम से जाना जाता है? तो देखिए नारायणी और सदानीरा का नाम से जाना जाता है गंडक नदी को। किस नदी को जाना जाता है? तो यह जाना जाता है गंडक नदी को। निम्नलिखित में से कौन सी फसल सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाती है? तो कौन सी फसल है? तो यह फसल धान है, चावल यहाँ पर है, option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स यह जो है यह पश्चिम चंपारण जिला में है, ठीक है, बेतिया में है यह, ध्यान रखिएगा। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व भी पश्चिम चंपारण में ही है। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो कि बिहार का एकमात्र नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है, यह भी पश्चिम चंपारण में है। अगला प्रश्न कि वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया गया था? तो फ्रेंड्स यह किया गया था, राइट आंसर इसका उन्नीस सौ इक्यानवे हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में जो है इसको शामिल किया गया था। अगला प्रश्न करेंगे कि दलदली मिट्टी की बहुलता बिहार के किन क्षेत्रों में पाई जाती है? पीडमेंट स्वैम्प मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो जो नेपाल से सटे हुए तराई क्षेत्र हैं, पश्चिम चंपारण में पाई जाती है। तो नेपाल से जो सटे जिले हैं वहाँ पर यह मिट्टी दलदली मिट्टी पाई जाती है, जो कि किशनगंज, सुपौल और अररिया में। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए त्रिवेणी नहर का निर्माण किस वर्ष किया गया था? तो त्रिवेणी नहर का निर्माण जो है यह किया गया था 1904 में, और यह नहर पश्चिम चंपारण में त्रिवेणी नामक स्थान में गंडक नदी से निकाली गई है। 1904 इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में सर्वाधिक चूना पत्थर पाया जाता है? तो सर्वाधिक चूना पत्थर जो है यह रोहतास में पाया जाता है। कहाँ पर? रोहतास में। Option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का शिशु लिंगानुपात कितना है? तो शिशु लिंगानुपात जो है ये 935 है। और अगर लिंगानुपात सिर्फ पूछा जाए लिंगानुपात, तो लिंगानुपात जो है ये कितना है? तो इसको भी याद रखेंगे, लिंगानुपात जो है फ्रेंड्स यह 918 है, ठीक है, यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए में दिया गया है। उसके बाद देखिए बिहार की औसत वर्षा कितनी है? तो बिहार की औसत वर्षा जो है ये 120 सेंटीमीटर है। अभी रिसेंटली अगर देखा जाए तो इस क्वेश्चन को एक बार चेक करिएगा आप लोग, ठीक है, मेरे हिसाब से 120 सेंटीमीटर के आसपास इसका अभी आंसर होगा। वर्तमान में बिहार में अनुमंडलों की कुल संख्या कितनी है? तो यहाँ पर अनुमंडल पूछा गया तो अनुमंडल 101 है। अच्छा, प्रमंडल कितना है? तो प्रमंडल 9 है, ठीक है, याद रखना आपको। जिला कितना है? जिला 38 है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक शक्ति किसमें निहित होती है? तो वास्तविक शक्ति जो होता है ये मुख्यमंत्री में होता है। जहानाबाद से अलग करके बिहार के अड़तीसवें जिले के रूप में अरवल को कब स्थापित किया गया था? याद रखना, अरवल को जहानाबाद से अलग किया गया था और अड़तीसवें जिला के रूप में इसे स्थापित किया गया था वर्ष 2001 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायतों के गठन की बात की गई है? तो पंचायतों के गठन की जो बात की गई है या की गई है किसमें? तो दो बी में। Option number A right answer हो जाएगा। अच्छा, दो सौ तैंतालीस ए में क्या है? तो दो सौ तैंतालीस ए में ग्राम सभा है। दो सौ तैंतालीस सी में क्या है? तो इसमें पंचायतों की संरचना है। दो सौ तैंतालीस डी में क्या है? तो स्थानों का आरक्षण है। ये सब ध्यान रखिएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि किसी राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत जो है राज्यपाल के द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। ये आर्टिकल भी ध्यान रखना आपको। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में जब पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था उस समय बिहार के राज्यपाल कौन थे? अच्छा, राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर में कल ही वाले वीडियो में मैंने कराया था, पहली बार बिहार में लगाया गया था और अब तक आठ बार जो है बिहार में राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है। और उस समय जो है पहली बार जब लगा था उस समय बिहार के राज्यपाल कौन थे? तो नित्यानंद कानूनगो थे। ठीक है, नित्यानंद कानूनगो थे। और अगर आपसे पूछा जाए कि उस समय मुख्यमंत्री कौन थे तो भोला पासवान शास्त्री थे, ये भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो राजकीय पक्षी यहाँ पर गौरैया है। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है। इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइए और इन 50 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का आंसर आपका सही हुआ है यह भी कमेंट कीजिएगा। उसके बाद देखिए किसी राज्य के राज्यपाल को नियुक्त करने का अधिकार किसके पास है? तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो ऑप्शन में राष्ट्रपति नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। जुड़ जाइए, success kendra के नाम से टेलीग्राम चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल।